आज मैं आपको ये क्यूट सा टॉप और trouser बनाना बताऊंगी, जो कि मैंने सिर्फ एक मीटर कपड़े से बनाया है। तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मेरे पास टोटल एक मीटर कपड़ा है। तो कपड़े को यहाँ मैंने दो लेयर में फोल्ड रखा है। तो यहाँ विड्थ देखेंगे चालीस इंच है और लंबाई कपड़े की तैंतालीस इंच है। तो कपड़े को चार लेयर में फोल्ड करना है। तो इसको मैंने उल्टी साइड से फोल्ड कर लिया है। तो टोटल चार लेयर इस साइड है और एक साइड बंद मिलेगा। सबसे पहले टॉप पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ मैं बारह इंच मार्क कर रही हूँ। टोटल लेंथ टॉप पार्ट की थी सोलह इंच, जिसमें से चार इंच बेल्ट का माइनस कर देंगे तो बारह इंच मार्क किया है। अभी शोल्डर लेंगे तो साढ़े पाँच इंच यहाँ शोल्डर ले रही हूँ एंड आर्म होल मैंने लिया है दो इंच। अब यहाँ चेस्ट की मार्किंग करेंगे तो साढ़े छः इंच मैंने चेस्ट लिया है और कमर साढ़े पाँच इंच। चेस्ट और कमर का चौथाई भाग लेते हैं हमेशा। अब इसके बाद डेढ़ इंच मार्जिन ले लूँगी, तो मार्जिन ज़रूर रखनी है। आर्म होल में इस तरह से गहराई दे देंगे, हल्का सा राउंड शेप देना है। अब टॉप पार्ट की कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर दो पार्ट मिल गए हैं, फ्रंट और बैक। अभी यहाँ बॉटम trouser की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा Short trouser बना रही हूँ। तो कपड़े को चार फोल्ड किए हुए हैं। तो सबसे पहले ढाई इंच बेल्ट के लिए ऊपर से छोड़ देंगे। ढाई इंच छोड़ेंगे तो फोल्ड करने के बाद हमारी बेल्ट एक इंच मिलेगी। कमर की मार्किंग करेंगे तो यहाँ पे हिप राउंड ट्वेंटी सिक्स है, तो ट्वेंटी सिक्स को चौथाई भाग लेना है, साढ़े छः साढ़े छः डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए आठ इंच यहाँ पे मैंने मार्किंग की है। अभी लेंथ लेंगे तो यहाँ पर ट्वेंटी टू इंच मैंने लेंथ मार्क की है। ट्वेंटी थ्री चाहिए थी, वन इंच बेल्ट का माइनस कर दिया है। क्रॉच लेंगे, क्रॉच में हिप राउंड का चौथाई भाग लेते हुए डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है, तो आठ इंच मैंने मार्क किया है। दो इंच आगे की तरफ लेना है। अब बॉटम की चौड़ाई साढ़े आठ इंच ले रही हूँ यहाँ। अब क्रॉच को बॉटम से मिला देना है इस तरह से।
यहाँ पे मैंने Short trouser बनाया है तो इसकी लेंथ मैंने कम रखी है। फुल लेंथ बनाना चाहते हैं तो लेंथ पूरी रख सकते हैं आप। एक्स्ट्रा fabric को निकाल दिया है। तो यहाँ पर दो पार्ट इस तरह से मिलेंगे कपड़े के। तो सबसे पहले हमें बेल्ट साइड पे इस तरह से कट कर लेंगे, जिससे फोल्ड करेंगे तो बेल्ट का अपर पार्ट आसानी से दोनों साइड से फोल्ड हो जाए। सबसे पहले क्रॉच एरिया को सिलना होता है। अभी टॉप पार्ट को सिलेंगे तो यहाँ सेंटर पे सबसे पहले मार्किंग करेंगे। यहाँ पे सेंटर पे स्ट्रिप लगाएंगे, जिसके लिए मिडल में मार्किंग करनी है और नीचे से भी सेंटर पे मार्किंग करेंगे। यहाँ पर मैंने ये दो इंच चौड़ी पट्टी ली है, जिसकी लंबाई अराउंड तेरह इंच है। तो पट्टी को दोनों साइड से फोल्ड कर लेना है इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा। तो लगभग एक इंच चौड़ाई हो गई है पट्टी की। इसको सेंटर में रखते हुए दोनों तरफ सिलाई देते हुए सिल देना होगा और जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसको कट कर देनी है। तो यहाँ पर मैंने पट्टी को सिल लिया है। अब यहाँ पे क्रॉस स्ट्रिप कट करनी है, जो कि आर्म होल में लगाएंगे। जैसे कि गले और आर्म होल में नॉर्मली हम क्रॉस पट्टी लगाते हैं, उसी तरीके से पट्टी को कट करना है। फ्रंट एंड बैक दोनों पार्ट में इसको लगाना है। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने इसको अटैच कर लिया है। पट्टियों में छोटे छोटे कट्स देंगे, सिलाई नहीं कटनी चाहिए। इसके बाद इसको अंदर की साइड डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे। बैक पार्ट में भी इसी की तरह फोल्ड करते हुए सिलाई दे देंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको सिलाई लगा दी है। तो front and back arm hole ready हो गए। अब जो नेक वाला एरिया है उसमें भी एक स्ट्रेट पट्टी लगाते हुए अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पर इस तरह से पट्टी को लगाया है। इसमें भी कट्स देते हुए डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे। अब स्लीव्स के लिए यहाँ पर मैंने बेल्ट कट की है, जिसकी लंबाई साढ़े नौ इंच है और जिसकी चौड़ाई अराउंड डेढ़ इंच है। इसको भी दोनों साइड से फोल्ड करेंगे एंड इस तरह एक पतली सी स्ट्रिप बना लेनी है। इसको सिर्फ फोल्ड करना है, अभी सिलना नहीं है। अब यहाँ पर दो मैंने ब्लैक कलर की स्ट्रिप बनाई है, जिसकी चौड़ाई पाँच इंच है और लंबाई सत्रह इंच है।
यहाँ पे तीन इंच नीचे से मार्किंग करेंगे इसको फोल्ड कर लेने के बाद, और ऊपर से हल्का सा स्लीव्स की तरह शेप देना है। दोनों साइड की फ्रिल कट हो गई है। अभी यहाँ पर येलो फैब्रिक लेंगे तो इसकी चौड़ाई चार इंच है एंड लंबाई उतनी ही लेनी है जितनी की ब्लैक फैब्रिक की ली थी। अब इसमें भी उसी तरह शेप देना है। यहाँ ढाई इंच पे मार्किंग करनी है। ऊपर की साइड ले जाते हुए स्लीव्स का हल्का सा शेप दे देना है। अब इसको ब्लैक स्ट्रिप पे सेट करना है। अब स्ट्रिप के साइड को फोल्ड कर लेना है या इस पे पिको भी कर सकते हैं। और इसमें हमें इस तरह से प्लेट्स बनानी है। तो आप हाथ से सुई से इसमें प्लेट्स बनाइए, बाद में इसको सेट कर लीजिए मशीन से। तो इस तरह स्ट्रिप को ओपन करना है और फ्रिल को इसमें सेट कर लेना है। अंदर की तरफ रखते हुए फ्रिल को ऊपर से सिलाई दे देनी है। इसी तरह दूसरी साइड भी करना है। तो यहाँ ऊपर की तरफ बन गया है और यहाँ पर मैंने ये बटन्स लगा लिए हैं। तो यहाँ आप कोई भी बटन ले लीजिए और उस पर फैब्रिक को चढ़ाते हुए अटैच कर लीजिए और बॉटम को भी फोल्ड कर दिया है। डबल फोल्ड करते हुए बॉटम सिलना है। अब स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स को इस तरह से रखना है दोनों पार्ट्स में और ऊपर से सिलाई दे देनी है। दोनों स्लीव्स में सिलाई देते हुए अटैच करना है। तो यहाँ पर मैंने स्लीव्स को अटैच कर लिया है। स्लीव्स अटैच करने के बाद साइड सिलेंगे। तो साइड सिलने से पहले बैक साइड पे यहाँ पे मैं बेल्ट लगाऊंगी टॉप की फिटिंग के लिए। तो इस तरह से अराउंड 10 इंच लंबी तक आप 10-12 इंच लंबी बेल्ट बना लीजिए। ये लगभग एक इंच चौड़ी है। अंदर की साइड इस तरह से रखते हुए सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर बेल्ट इस तरह से आएगी। इसको बैक में इस तरह से नॉट लगा के बांध सकते हैं, इससे लुक भी अच्छा आएगा एंड अगर टॉप कमर पे लूज रहता है तो वो भी फिट हो जाएगा। अब बॉटम सिलेंगे तो सबसे पहले क्रॉच एरिया को सिल लिया है यहाँ पर मैंने। क्रॉच एरिया सिलने के बाद इसको फ्लिप कर देना है, आसन को बीच में लाना है।
और बॉटम को डबल फोल्ड कर लेना है। इसके बाद क्रॉच एरिया पे सिलाई देनी है। तो यहाँ बॉटम को फोल्ड कर लिया है और क्रॉच एरिया पे भी सिलाई लगा दी है। अब ऊपर का बेल्ट एरिया है उसको भी इस तरह से दो बार फोल्ड करना है। पहले पतला फोल्ड करना है, फिर दोबारा से जहाँ तक निशान था वहाँ तक फोल्ड करना है। यहाँ पे मैंने बेल्ट एरिया को फोल्ड कर लिया है और थोड़ा सा यहाँ पे इसको ओपन रखा है इलास्टिक डालने के लिए। तो इलास्टिक यहाँ पे 19 इंच ली है, कमर थी यहाँ पर 22 इंच, तो कमर से 3-4 इंच कम इलास्टिक लेनी रहती है। तो पिन की हेल्प से इलास्टिक को बेल्ट के अंदर डालेंगे। इलास्टिक को बीच में सिल देना है और अंदर को सेट करते हुए इस तरह से सिलाई देनी है। और यहाँ पर मैंने ये डोरी लगा ली है। सो यहाँ पर ये क्यूट सा टॉप और ट्राउज़र रेडी हो गया है। तो आप अपने नाप के अकॉर्डिंग किसी भी एज के बच्चे के लिए इस ड्रेस को बना सकते हो। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Okay, thanks for watching, bye bye.